नमस्कार कारकम में मेरे साथ जुड रहे केबिनेट के मेरे सभी सहीयोगी गान राज्यों के मानने राजपाल सभी सम्मानित मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री राज्य सरकारों के मंत्री गान उपस्तित सिक्षावीत अध्यापगान, सभी अभिभावक और मेरे पिर्याय युवासाथियों, नई राष्टिय शिक्षानीती को एक साल पूरा होने पर सभी देश्वासियों और विशेशकर्द सभी विद्यार्थियों को बहुत बहुत सुपकामना है, बीते एक वर्ष में देश के आप सभी महनुभावों, शिक्षकों, प्रधानाचारियों, नितिकारों ने, राष्टिय शिक्षानीती को धराप्तल पर उतारने में बहुत महनत की हैं, कोरोना के इस काल में भी लाखों नागरिकों से, शिक्षकों, राज्यों आटोनोमस बॉडिस से सुझाव लेकर, टास्पोर्स बनाकर, नई शिक्षानीती का चरणबद तरीके से लागु किया जा रहा है, बीते एक बर्ष में राष्ट्य शिक्षानीती को आधार बनाकर, अनेक बड़े फैसले लिए गए हैं, आज इसी कड़ी में, मुझे बहुत सारी नई योजनाएं, नए इनिसेटिव्स, इसकी सुरुवात करने का सौफागे मिला है, साथ यह महत्वपुन अवसर ऐसे समय में आया है, जब देश आजहाजी के 75 साल का अम्रुत महोत्सम मना रहा है, आज से कुछी दिन बात, 15 अगस्त को हम, आजहाजी के 75 साल में प्रवेश्वी करने जा रहे हैं, एक तरह से नई राष्टिय सिख्षानीती का इंप्लिमेंटेशन, आजहाजी के अम्रुत महोत्सम का प्रमुख हिस्सा बन गया है, इतने बड़े महापार्व के बीच, राष्टिय सिख्षानीती के तहट, आज शुरू हुई योजनाय, नए भारत के निर्मान में, बहुत बड़ी भूमी का निभाएगी, भारत के जिस सुनहरे भविष के संकल्प के साथ, आज हम आजहादी का अम्रुत महोत्सम मना रहे हैं, उस भविष्य की और हमें, आज की नई पीडी ही ले जाएगी, भविष्य हम कितना आगे जाएंगे, कितनी उंचाई प्राप्त करेंगे, ये इस बात पर निर्भर करेगा, कि हम अपने युवाओं को बरतमान में, यानि आज कैसी शुक्षा दे रहे हैं, कैसी दिशा दे रहे हैं, इसलिए मैं मानता हूँ, भारत की नई राष्टिय शुक्षा नीती, राष्ट निर्मार के महा यग्यने में, बड़े फ्यक्टर मैं से एक हैं, और इसलिए देश ने इस शुक्षा नीती को इतना आधुनिक बनाया है, इतना फ्यूचर रेड़ी रखा है, आज इस कारकम में जुड़े अधिकाउश महानुभाव, नई राष्टिय शुक्षा नीती की बारिक्यों से परिचीत हैं, लेकिन यह कितना बड़ा मिशन है, इस ऐसास को हमें बार बार याद करना ही है, साथियों, देश भर से हमारे कई युवा स्ट्रेडन्स भी इस कारकम में हमारे साथ है, अगर इन साथियों से हम उनकी आकांख्षों के बारे में, सपनों के बारे में पूछें, तो आप देखेंगे कि हर एक युवा के मन में एक नयापन है, एक नई उर्जा है, हमारे युवा बड़लाव के लिए पूरी तरह से तयार है, वो इंतजार नहीं करना चाहता है, हम सब ने देखा है, कोरोना काल में कैसे हमारी सिक्षा विवस्ता के सामने इतनी बड़ी चुनोती आई, स्टूडेंट्स की पढ़ाई का जीवन का डंग बदल गया, लेकिन देश के विद्ध्यार्थों ने तेजी से इस बड़लाव को एड़ अड़ किया है, ओनलाइन एजुकेशन अब एक सहज चलन बनती जा रही है, शिक्षा मंत्रा ले ने भी इसके लिए अनेक प्रयास किये हैं, मंत्रा ले ने दिक्षा प्लेटफॉर्म शुरू किया, स्वयम पोर्टल पर पाठर्गम शुरू किये, और हमारे स्टूडन्स पूरे जोज से इनका हिस्सा बन गए, दिक्षा पोर्टल पर मुझे बताया गया, कि पिछले एक साल में तेईसो करोड से ज़्यादा हिट होना, यह बताता है कि यह कितना उप्योगी प्रयास रहा है, आज भी इसमें हर दिन करीब पांच करोड हिट हो रहे हैं, साथ क्यों 21 सदी का आज का युवा अपनी व्यवस्ताएं अपनी दुनिया खुद अपने हिसाब से बनाना चाहता है, इसलिए उसे एक्सपोजर चाहिए, उसे पुराने बंधनों पिंजरों से मुक्ति चाहिए, आप देखिए, आज छोटे छोटे गाउं से कसबों से निकले वाले युवा कैसे कैसे कमाल कर रहे हैं, इनी दूर दराज इलाकों और सामान्य परिवारों से आने वाले युवा, आज टोक्यो ओलिम्पिक्स में देश का जंडा बुलंद कर रहे हैं, भारत को नई पहचान दे रहे हैं, ऐसे ही करोड़ युवा, आज अलग-अलग शेत्रों में असाधरन काम कर रहे हैं, असाधरन लक्षों की नीव रख रहे हैं, कोई कला और संस्कृति के शेत्र में, पुरातन और आधुनिक के फ्यूजन से नई विधाओं को जन्म दे रहा हैं, कोई रोबोटिक्स के शेत्र में कभी साइफाई मानी जाने वाली कलपनाओं को हकिकत में बदल रहा है, कोई आर्टिफिशल इंट्रिजन के शेत्र में मान्मियक शम्ताओं को नई उचाई दे रहा है, तो कोई मशीन लर्निंग में नए माइल्स्टोन की तैयारी कर रहा है, यानि हर शेत्र में भारत के युवा अपना पर्चम लहराने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, यही युवा भारत के स्टार्ट अप इको सिस्टिम को रिवर्शनलाइज कर रहे हैं, इंडिस्ट्री 4.0 में भारत के नित्रुत्व को तैयार कर रहे हैं और डिजिटल इलिया को नई गति दे रहे हैं, आप कल्पना करिए, इस युवा पीडी को जब इनके सपनों के अनुरूप बातावरन मिलेगा, तो इतनी शक्ति कितनी जादा बढ़ जाएगी, और इसलिए नई राष्ट्रिय शिक्षानीती युवाओं को ये विश्वात दिलाती हैं कि देश अब पूरी तरह से उनके साथ हैं, उनके हौसलों के साथ हैं, जिस आर्टिफिशल इंटलिजन्स के प्रोग्रेम को अभी लौंच किया गया है, वो भी हमारे युवाओं को फ्यूचर ओरियेंटेड बनाएगा, AI ड्रिवन एकॉनमी के रास्ते खोलेगा, शिक्षा में ये डिजिटलर रिवालूशन पूरे देश में एक साथ आए, गाउं, शहर सब समान रुप से डिजिटल लर्निंग से जुड़े इसका भी ख्यास ख्याल रखा गया है, नेशनल डिजिटल एजुकेशन आर्किटेक्ट्चर यानी NDR और नेशनल एजुकेशन टेक्नलोजी फॉरम NETF इस दिशा में पूरे देश में डिजिटल और टेक्नलोजिकल फ्रेमबर्ग उपलब्द कराने में एहम भूमी का निभाएंगे, युवा मन जिस दिशा में भी सोचना चाहे, खुले आकास बहजे से उड़दा चाहे, देश की नई शिच्छा व्यवस्ता उसे बैसे ही आउसर उपलब्द कराएगी, साथ क्यों, बीते एक वर्ष में आपने भी ये महसूस किया होगा कि राष्ट्रिय शिच्छानीती को किसी भी तरह के दबाव से मुक्द रखा गया है, जो ओपननेस, जो ओपननेस पॉलिसी के लेवल पे है, वही ओपननेस स्टूडेंस को मिल रहे विकल्पों में भी है, अब स्टूडेंस कितना पड़े, कितना समय तक पड़े, ये सिर्फ बार्स और उनिवर्सिट नहीं तय करेगा, इस फैसले में स्टूडेंस की भी सहभागिता होगी, मल्टीपल एंट्री एंड एक्जीड की जो व्यवस्ता आज शुरू हुई है, इसने स्टूडेंस को एक ही क्लास और एक ही कोर्स में जकडे रहने की मजबूरी से मुक्त कर दिया है, आधुनिक टेक्नलोजी पर आधारित, एकेडेमिक बैंक अब क्रेडिट इस सिस्टिम से इस दिशा में स्टूडेंस के लिए revolutionary change आने वाला है, अब हर युवा अपनी रूची में, अपनी सुविधा से कभी भी एक स्टूड को चूच कर सकता है, छोड़ सकता है, अब कोई कोर्स सलेक्ट करते समय ये डर भी नहीं रहेगा कि अगर हमारे decision गलत हो गया, तो क्या होगा, इसी तरह structured assessment for analyzing learning levels, यानि सफल के जरिये students के आकलन के भी वैज्ञानिक व्यवस्ता शुरू हुई है, ये व्यवस्ता आने वाले समय में students को परिछा के डर से भी बुक्ती दिढाएगी, ये डर जब युवा मन से निकलेगा, तो नए-नए skill लेने का साहस और नए-नए innovations का नया दोर शुरू होगा, संभावनाय असिम बिस्तार होगी, इसलिए मैं फिर कहूँगा कि आज नई राष्टिय शिक्षानिती के तहत, जो ये नए कारकव शुरू हैं, उनमें भारत का भाग्य बदलने का सामर्त है, साथ को, हमने आपने दसकों से ये माहुल देखा है, जब समझा जाता था कि अच्छी पढ़ाई करने के लिए विदेशी जाना होगा, लेकिन अच्छी पढ़ाई के लिए विदेशों से स्टूडन्स भारत आएं, बेस इंस्टिटूशन भारत आएं, ये अब हम देखने जा रहे हैं, ये जानकारी बहुत उत्सा बढ़ाने वाली हैं कि देश की डेड़ सो से ज़्यादा उनिवर्सिटीज में आफिस अब इंटरनेस्टल एफर्स थापित किये जा चुके हैं, भारत के हायर एजुकेशन इंस्टिटूट्स अंतराश्च्य स्तर पर रिसर्च और एकडेमिक में और आगे बढ़े इसके लिए आज नई गाइडलेंज भी जारी की गई हैं, साथियों, आज बन रही संभावनाओं को साकार करने के लिए, हमारे युवाओं को दुनिया से एक कदम आगे होना पड़ेगा, एक कदम आगे का सोचना ही पड़ेगा, हेल्थ हो, डिफेंस हो, इंफर्स्रक्टर हो, टेक्नलोजी हो, देश को हर दिशा में समर्त और आत्म निरभर होना होगा, आत्म निरभर भारत का ए रास्ता, स्किल डेवलप्मेंट और टेक्नलोजी से होकर जाता है, जिस पर NEP में विशेष ध्यान दिया गया है, मुझे खुशी है कि बीते एक साल में बारा सो से ज्यादा उच्च सिक्षा संसानों में स्किल डेवलेप्मेंट से जुड़े सेक्डो नए कोर्सेस को मज़ूरी दी गई है साथ क्यों सिक्षा के विशय में पुझ्य बापु मात्मा गांधी कहा करते थे राष्ट्रिय शिक्षा को सच्चे अर्थम में राष्ट्रिय होने के लिए राष्ट्रिय परिस्थितियों को रिफ्लेक्ट करना चाहिए बापु के इसी दुरदर्सी विचार को पुरा करने के लिए स्थानिय भाशाओं में मदर लेंग्वेज में सिख्षा का विचार एनिपी में रखा गया है अब हायर एजुकेशन में मीडियम अफ इंस्ट्रक्शन के इसके लिए स्थानिय भासाओं भे भी एक विकल्प होगी मुझे खुची है कि आठ राज्जों के चौदा इंजिनिरिंग कॉलेज पांच भारतिय भाषाएं हिंदी, तमील, तेलुगु, मराथी और बांगला में इंजिनिरिंग की पढ़ाई शुरू करने जा रहे हैं इंजिनिरिंग के कोर्स का ग्यारा भारतिय भार्षाओं में ट्रांस्ट्रेशन के लिए एक टूल भी डेवलप किया जा चुका है छेत्रिय भार्षा में अपनी पढ़ाई शुरू करने जा रहे हैं चात्र चात्राओं को मैं विशेश्ट बधाई देना चाहता हूँ इसका सबसे बड़ा लाब देश के गरिब बर्ख को गाउं कस्पों में रहने वाले मद्यम बर्ख के स्टूडेंस को दलीद पिछ्रे और आदिवासी भाई बहनों को होगा इनी परिवारों से आने वाले बच्चों को सबसे जादा लेंगवेज डिवाइड का सामना करना पड़ता था सबसे जादा नुक्षान इनी परिवार के होनहार बच्चों को उठाना पड़ता था मात्रु भाषा में पढ़ाई से गरीब बच्चों का आत्म विश्वास बढ़ेगा, उनके सामर्थ और प्रतिभागे सास्त न्याय होगा, साथियो प्रारंबिक शिक्षा में भी मात्रु भाषा को प्रोसाइद करने का काम शुरू हो चुका है। जो विद्या प्रवेश्ट प्रोग्रेम आज लॉंच किया गया, उसकी भी इसमें बहुत बड़ी भूमी का है। प्ले स्कूल का जो कंसेप अभी तक बड़े शहरों तक ही सिमीत है, विद्या प्रवेश्ट के जरिये वो अब दूर दराज के स्कूलों तक जाएगा, गाउं गाउं जाएगा। ये प्रोग्राम आने वाले समय में यूनिवर्सल प्रोग्राम के तोर पर लागू होगा, और राज्य भी अपनी अपनी जरुवत के हिसाब से इसे लागू करेंगे। यानि देश के किसी भी हिस्से में बच्चा अमीर का हो या गरीब का हो, उसकी पढ़ाई खेलते और हसते हुए ही होगी, आसानी से होगी इस दिशा का ये प्रयास है। और जब शुरुवात मुस्कान के साथ होगी, तो आगे सफलता का मार्ग भी आसानी से ही पुरा होगा। ताथियों, आज एक और काम होगा है, जो मेरे रुदे के बहुत करीब है, बहुत संबेदन सिल है। आज देश में तीन लाग से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं, जिनको सिक्षा के लिए सांकेतिक भाषा की आवश्यक्ता पड़ती है। इसे समझते हुए भारतिय साइन लेंग्वेज को पहली बार एक भाषा विशय यानि एक सब्जक्त का दर्जा प्रदान किया गया है। अब छात्र इसे एक भाषा के तौर पर भी पड़ पाएंगे। इसे भारतिय साइन लेंग्वेज को बहुत बढ़ावा मिलेगा। हमारे दिव्यांग साथियों को बहुत मदद मिलेगी। साथियों आप भी जानते हैं कि किसी भी स्टूडेंट की पूरी पढ़ाई में उसके जीवन में बड़ी प्रेणा उसके अध्यापक होते हैं। और हमार यहां तो कहा गया है गुरोण ऑ प्राप्ते यत्यतत न अन्य अत्रापी अभ्यते अर्थात जो गुरू से प्राप्त नहीं हो सकता वो कही प्राप्त नहीं हो सकता। यानि ऐसा कुछ भी नहीं है जो एक अच्छा गुरू अच्छा सिख्षक मिलने के बाद दुरलब हो इसलिए राष्टिय सिख्षा नीती के फर्मुलेशन से लेकर इंप्लिमेंटेशन तक हर स्टेक पर हमारे सिख्षक सक्क्रिय रुप से इस अभ्यान का हिस्सा है आज लॉंच हुआ निष्ठा 2.0 ये प्रोग्राम भी इस दिशा में एक एहम भूमी का निभाएगा इस प्रोग्राम के जरिये देश के सिख्षकों को आधुनिक जरुरतों के हिसाब से ट्रेनिंग भी मिलेगी और वो अपने सुजहाव भी विभाग को दे पाएंगे अनुरोध है कि इन प्रयासों में बढ़ चड़कर के हिस्सा लीजिए अधीक से अधीक योगदान दीजिए आप सभी शिख्षा के खेत्र में इतना अनुभव रखते हैं व्यापक अनुभव के धारग है इसलिए जब आप प्रयास करेंगे तो आपके प्रयास राष्ट को बहुत आगे लेकर जाएंगे मैं मानता हूँ कि इस कालखन में हम जिस भी भूमी का में हैं हम सौभागे शाली हैं कि हम इतने बड़े बड़लावों के गड़गवा बन रहे हैं इन बड़लावों में सक्रिय भूमी का निभा रहे हैं आपके जीमन में ये सननिम अवसर आया है कि आप देश के भविश का निर्मान करेंगे भविश की रूप रेखा अपने हाथों में खिचेंगे मुझे पूरा विश्वास है आने वाले समय में जैसे जैसे नई राष्टिय शिक्षा नीति के अलग अलग फीचर्स हकीकत में बढ़ लेंगे हमारा देश एक नए यूग का साक्षातकार करेगा जैसे जैसे हम अपनी हुआ पीड़ी को एक आधुनिक और राष्टिय शिक्षा विवस्ता से जोड़ते जाएंगे देश आजहादी के अमरुत संकल्पों को हासिल करता जाएगा इनी शुब कामनाओं के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं आप सब स्वस्त रहें और नई उर्जा के साथ आगे बढ़ते रहें बहुत बहुत धन्यवाद